Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 17 अप्रैल 2024 और 17 अप्रैल 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, रक्षा मंत्रालय ने अप्रैल 2024 में भारत में निर्मित सत्तानवे L C A mark one A लड़ाकू विमानों की खरीद के लिए किस कंपनी को पैंसठ हजार करोड़ रुपए से अधिक का टेंडर जारी किया है? Defence ministry has issued a tender worth over rate sixty five thousand crore to which company for the purchase of 97 LCA Mark 1A fighter aircraft manufactured in India. First option है Hindustan Aeronautics Limited, second option है Bharat Heavy Electricals Limited, third option है Big Bang Boom Solutions Private Limited, fourth option है टाटा एडवांस सिस्टम। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A, Hindustan Aeronautics Limited. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। रक्षा मंत्रालय ने भारत में निर्मित सत्तानवे L C A mark one A लड़ाकू विमानों की खरीद के लिए सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को पैंसठ हजार करोड़ रुपए से अधिक की लागत वाला टेंडर जारी किया है। यह भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला स्वदेशी सैन्य हार्डवेयर का अब तक का सबसे बड़ा ऑर्डर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मूडीज एनालिटिक्स में एनालिटिक्स ने कैलेंडर वर्ष 2024 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर 6% से बढ़कर कितने प्रतिशत होने का अनुमान लगाया है? Moody's Analytics has projected a slight uptick in the Indian economy's growth for calendar year 2024 to how much percent from 6%? First option है 6.1%, सेकंड ऑप्शन है 6.2%, थर्ड ऑप्शन है 6.3%, फोर्थ ऑप्शन है 6.4%।
बताइएगा दोस्तों, मूडीज एनालिटिक्स ने कैलेंडर वर्ष 2024 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर 6 प्रतिशत से बढ़कर कितने प्रतिशत होने का अनुमान लगाया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए छः दशमलव एक परसेंट। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। मूडीज एनालिटिक्स ने कैलेंडर वर्ष 2024 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में मामूली बढ़ोतरी का अनुमान लगाया है, जो इस साल मार्च में छः फीसदी से बढ़कर छः दशमलव एक फीसदी हो जाएगी। भारत का सकल घरेलू उत्पाद पिछले साल के सात दशमलव सात प्रतिशत के बाद 2024 में छः दशमलव एक प्रतिशत बढ़ेगा। इस महीने की शुरुआत में भारतीय रिजर्व बैंक ने कहा कि खाद्य कीमतों में अनिश्चितता मुद्रास्फीति के दृष्टिकोण को प्रभावित कर रही है। इसने चालू वित्त वर्ष 2024-25 के लिए अपने खुदरा मुद्रास्फीति अनुमान को चार दशमलव पाँच प्रतिशत तक बरकरार रखा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ 9 से 10 अरब डॉलर के मूल्यांकन पर एचडीएफसी बैंक की गैर बैंकिंग सहायक कंपनी एचडीबी फाइनेंशियल सर्विसेज में कितनी हिस्सेदारी हासिल करेगा? The Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ will acquire how much stake in HDB Financial Services, a non-banking subsidiary of HDFC Bank, at a valuation of 9 to 10 billion dollar. First option है 10%, सेकेंड ऑप्शन है 20%, थर्ड ऑप्शन है 30%, फोर्थ ऑप्शन है 50%। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 20%। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट टू को पढ़ते हैं। Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ 910 अरब डॉलर के मूल्यांकन पर एचडीएफसी बैंक की गैर बैंकिंग सहायक कंपनी एचडीबी फाइनेंशियल सर्विसेज में 20% हिस्सेदारी हासिल करेगा। देश के सबसे बड़े निजी ऋणदाता एचडीएफसी बैंक के पास वर्तमान में एचडीबी फाइनेंशियल सर्विसेज का लगभग पचानवे प्रतिशत हिस्सा है, जबकि शेष पाँच प्रतिशत कर्मचारी स्टॉक स्वामित्व योजना के तहत कर्मचारियों के पास हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा मापी गई मार्च 2024 में खुदरा मुद्रास्फीति कितने प्रतिशत दर्ज की गई है?
As measured by the Consumer Price Index, how much percent retail inflation was recorded in March 2024? First option है 5.09%, सेकेंड ऑप्शन है 5.65%, थर्ड ऑप्शन है 4.85%, फोर्थ ऑप्शन है 4.45%। बताइएगा दोस्तों, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा मापी गई मार्च 2024 में खुदरा मुद्रास्फीति कितने प्रतिशत दर्ज की गई? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 4.85%। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार उच्च खाद्य कीमतों के बावजूद उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर आधारित खुदरा मुद्रास्फीति मार्च में घटकर 10 महीने के निचले स्तर 4.85% पर आ गई, जो फरवरी में 5.09% थी। आने वाले महीनों में खाद्य पदार्थों की कीमतें अस्थिर रहने की उम्मीद है, जो हेडलाइन संख्या को प्रभावित कर सकती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, एक उद्यमी और पायलट गोपी थोटाकुरा ब्लू ओरिजिन के N S twenty five mission पर एक पर्यटक के रूप में अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय बनने के लिए तैयार हैं। ब्लू ओरिजिन के संस्थापक कौन हैं? An entrepreneur and a pilot, Gopi Thotakura is set to become the first Indian to venture into space as a tourist on Blue Origin's NS-25 mission. Who is the founder of Blue Origin? First option है एलॉन मस्क, सेकेंड ऑप्शन है एंडी जैसी, थर्ड ऑप्शन है स्टीव जॉब्स, फोर्थ ऑप्शन है जेफ बेजोस। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Jeff Bezos. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। गोपी थोटाकुरा एक उद्यमी और एक पायलट अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस के ब्लू ओरिजिन के N S twenty five mission पर एक पर्यटक के रूप में अंतरिक्ष में उद्यम करने वाले पहले भारतीय बनने के लिए तैयार हैं। थोटाकुरा को मिशन के लिए छह चालक दल के सदस्यों में से एक के रूप में चुना गया था, जिससे वह उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सेना के विंग कमांडर राकेश शर्मा के बाद अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष पर्यटक और दूसरे भारतीय बन गए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में तीन साल के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as member of University Grants Commission for three years in April 2024? First option है रजनीश कुमार, सेकेंड ऑप्शन है सच्चिदानंद मोहंती, थर्ड ऑप्शन है दीपक मोहंती, फोर्थ ऑप्शन है अंशिका सिंह। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अप्रैल 2024 में तीन साल के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Sachidanand Mohanty ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। सच्चिदानंद मोहंती को तत्काल प्रभाव से तीन साल के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। मोहंती हैदराबाद विश्वविद्यालय के अंग्रेजी विभाग के पूर्व प्रोफेसर और प्रमुख और उड़ीसा केंद्रीय विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति हैं। कथा, British Council, Fulbright, Charles Wallace और सॉल्सबर्ग बर्ग जैसे कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों के विजेता उन्होंने ब्रिटिश अमेरिकी लिंग अनुवाद और उत्तर औपनिवेशिक अध्ययन के रूप में अध्ययन के क्षेत्र में बड़े पैमाने पर प्रकाशित किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस भारतीय को तीसरी बार अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के लिए फिर से चुना गया है? Which Indian has been re-elected to the International Narcotics Control Board for a third time? First option है स्मिता सारंगी, सेकेंड ऑप्शन है अरिंदम बागची, थर्ड ऑप्शन है इंद्रमणि पांडे, फोर्थ ऑप्शन है जगजीत पवाड़िया। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस भारतीय को तीसरी बार अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के लिए फिर से चुना गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, Jagjit Pawadia ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। पूर्व भारतीय राजस्व सेवा अधिकारी जगजीत पवाड़िया को वियना स्थित अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के लिए फिर से चुना गया है। मादक द्रव्य विरोधी निकाय के सभी निर्वाचित सदस्यों में भारत को सबसे अधिक वोट मिले। पवाड़िया सत्तर, जो पहले ही 2021 से 2022 तक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुके हैं, इनको 2025-30 की अवधि के लिए फिर से चुना गया है। पवाडिया 35 वर्षों तक भारतीय राजस्व सेवा में कई वरिष्ठ पदों पर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति के गोल्ड वॉलंटियर सर्विस सर्विस पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been honoured with American President's Gold Volunteer Service Award 2024? First option है रविशंकर जी को, सेकेंड ऑप्शन है रामदेव जी को, थर्ड ऑप्शन है रामभद्राचार्य जी को, या फोर्थ ऑप्शन है जैन आचार्य लोकेश मुनि जी को। बताइएगा फ्रेंड्स, अमेरिकी राष्ट्रपति के गोल्ड वॉलंटियर सर्विस पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, जैन आचार्य लोकेश मुनि जी को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। जैन आचार्य लोकेश मुनि सार्वजनिक भलाई और मानवता में उनके योगदान के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति के गोल्ड वॉलंटियर सर्विस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय भिक्षु बन गए हैं। आचार्य लोकेश मुनि भारत में एक गैर सरकारी संगठन अहिंसा विश्व भारत और विश्व शांति केंद्र के संस्थापक हैं। जैन आचार्य लोकेश को राष्ट्रपति पुरस्कार, सम्मान प्रमाण पत्र, गोल्डन सील्ड और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन के हस्ताक्षर वाला एक प्रशस्ति पत्र मिला है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अप्रैल 2024 में किसने व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए पेरिस ओलंपिक में भारतीय दल के लिए शेफ डी मिशन के पद से इस्तीफा दे दिया है? In April 2024 who has stepped down as the chef de mission for the Indian contingent at the Paris Olympic citing personal reasons? First option है साइना नेहवाल, सेकेंड ऑप्शन है निखत जरीन, थर्ड ऑप्शन है पीटी उषा, फोर्थ ऑप्शन है मैरी कॉम। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Mary Kom. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। ओलंपिक कांस्य पदक विजेता और छह बार की विश्व चैंपियन मुक्केबाज एम सी मैरी कॉम ने व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए पेरिस ओलंपिक में भारतीय दल के शेफ डी मिशन के पद से इस्तीफा दे दिया। मैरी जो आईओए के एथलीट आयोग की अध्यक्ष भी हैं, इनको मार्च 2024 में शेफ डी मिशन के रूप में नामित किया गया था। मार्च 2024 में मैरी को शेफ डी मिशन के रूप में चुना गया था। शीतकालीन ओलंपियन शिवा केशवन को उनका डिप्टी नामित किया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी अनुराग कुमार को अप्रैल 2024 में निम्नलिखित में से किसमें संयुक्त निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? Senior IPS officer Anurag Kumar has been appointed as the Joint Director in which of the following in April 2024? First option है एनआईए, सेकेंड ऑप्शन है सीबीआई, थर्ड ऑप्शन है ईडी या फोर्थ ऑप्शन है एसपीजी। बताइएगा दोस्तों, वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी अनुराग कुमार को अप्रैल 2024 में निम्नलिखित में से किसके किसमें संयुक्त निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी सीबीआई के रूप में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी अनुराग कुमार को केंद्रीय जांच ब्यूरो में संयुक्त निर्देशक नियुक्त किया गया है। असम मेघालय कैडर के 2004 बैच के भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी कुमार वर्तमान में पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो में कार्यरत हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने 24 फरवरी 2027 तक के कार्यकाल के लिए एसबीआई में संयुक्त निर्देशक के रूप में उनकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। ठीक है दोस्तों, चल आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।